Hello students, good morning, welcome to fun and learn school. My name is Anita Rajput. तो बच्चों, आपने आगे वाला वीडियो देखा है? तो बच्चों, आज हम क्या पढ़ रहे हैं? हमने हमारा चैप्टर टू पढ़ा है ना, फसलों के त्योहार। तो हमने उसकी रीडिंग भी किया, उसको पढ़ा पूरा, उसके प्रश्न उत्तर भी पढ़े। अब हम उसकी वर्कशीट पढ़ेंगे। ओके, तो बच्चों आगे वाले वीडियो को देख के वीडियो को लाइक किया था, वीडियो को लाइक भी करना है और कमेंट बॉक्स में जाके अपना नाम लिखना है, जिससे मुझे पता चले कि आपने वीडियो देख लिया है। और आपको कुछ भी समझ में नहीं आए तो आप फ़ोन करके भी पूछ सकते हो। ओके, चलो हम शुरू करते हैं। बच्चों, ये हमारी वर्कशीट है। इसमें हमने पहले नए शब्द निकाले हैं। जो नए शब्द उसका अर्थ भी हमको पता होना चाहिए ना, तो नए अर्थ हम पढ़ते हैं। तो देखो क्या लिखा गया है, बोरसी मतलब क्या होता है? बोरसी का अर्थ होता है अंगीठी। बोरसी मतलब अंगीठी। फिर चापाकल, चापाकल मतलब हेड पंप। देह, देह मतलब शरीर, हमारे जो बॉडी होती है ना उसको देह भी बोला जाता है। मध्य, मध्य मतलब बीच में। प्रथा, प्रथा मतलब रिवाज। ये हमारे रीति रिवाज होते हैं ना, हमारे, हमारी इंडिया में, हमारे भारत में तो बहुत हमारे रीति रिवाज होते हैं ना, तो हम प्रथा भी बोला जा सकता है। कतार, कतार मतलब लाइन। नज़र, नज़र मतलब निगाह। निगाह होती है ना हमारी, हमारा, हमारे कहीं हमारी नज़र पड़ती है, कोई वस्तु हम देख लेते बहुत अच्छी लगती है, वहाँ पर हमारी नज़र पड़ी। केरा, केरा मतलब केला। ये हमारे न्यू शब्द थे। फिर देखो आगे, नीचे दिए गए वाक्यों में कौन सा वाक्य सही है और कौन सा वाक्य गलत है। सही या गलत का निशान लगाओ। हमने पाठ पढ़ा है तो हमें पता होना चाहिए कि क्या सही है क्या गलत है। देखो, स्वतंत्रता दिवस फसलों का त्योहार है। क्या फसल का त्योहार के रूप में मनाते हैं स्वतंत्रता दिवस? नहीं, तो ये हमारा गलत है। फिर पोंगला पोंगल का अर्थ है खिचड़ी में उफान आना होता है। हमने पाठ में पढ़ा था कि जब खिचड़ी में उफान आता है सब क्या बोलते हैं? पोंगला पोंगल। सही है ये वाक्य। फिर देखो, सरहुल त्योहार पर वहाँ के लोग घरों के सामने पौधे लगाते हैं। हाँ सही है। भारत में नवंबर से लेकर दिसंबर तक के फसलों का त्योहार मनाया जाता है। नहीं, कब मनाया जाता था? जनवरी से अप्रैल तक का। तो ये भी गलत है। ओके, फिर देखो आगे, रिक्त स्थान भरो। आदिवासी आमतौर पर खाली जगह की पूजा करते हैं। आदिवासी किसकी पूजा करते हैं? प्रकृति की, मतलब पेड़ पौधों की, इन सब की। पोंगल में खाली जगह धान कूट कर चावल निकाला जाता है। क्या पोंगल नया धान कूट कर चावल निकाला जाता है।
फिर गुजरात में पतंग खाली जगह के बिना मकर संक्रांति का जश्न अधूरा माना जाता है। हम मकर संक्रांति पर क्या करते हैं? किसके बिना हमारी मकर संक्रांति अधूरी है? पतंगों के बिना। दुधुतिया में बच्चे माला से पकवान तोड़कर किसको खिलाते हैं? पक्षियों को खिलाते हैं, है ना। फिर देखो फोर नंबर का प्रश्न, भारत में विभिन्न प्रांतों में फसलों के त्योहार, भारत में फसलों के त्योहार मध्य जनवरी के मध्य अप्रैल तक मनाए जाते हैं। सभी प्रांतों में फसलों से जुड़े त्योहारों को अलग-अलग ढंग से मनाए जाते हैं, है ना। तो देखो मकर संक्रांति कहाँ मनाई जाती है? मकर संक्रांति उत्तर प्रदेश में, बिहार में, राजस्थान में और गुजरात में भी होती है। पोंगल तमिलनाडु में, ओणम केरल में, लोहड़ी पंजाब में और सरहुल झारखंड में। फिर देखो मकर संक्रांति क्या होती है बच्चों, इसके बारे में भी मैं आपको बता देती हूँ। मकर संक्रांति मुख्य रूप से बिहार, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश आदि राज्यों में मनाई जाती है। यह मध्य जनवरी चौदह या पंद्रह जनवरी को मनाई जाती है। इसकी तारीख फिक्स होती है, ये चौदह तारीख को मनाते हैं या पंद्रह तारीख को। अधिकतर चौदह जनवरी को ही ये मकर संक्रांति मनाई जाती है। मकर संक्रांति के अवसर पर तिल और गुड़ के लड्डू बनाए जाते हैं, आपके भी बनाए जाते हैं। कई जगह पर खिचड़ी भी बनाई जाती है। हाँ, इसमें सभी धान को मिला के खिचड़ी भी बनाते हैं। फिर देखो पोंगल, पोंगल तमिलनाडु का मुख्य त्यौहार है। इस दिन चावल, मूंग, अरहर आदि काट कर घर में ले आते हैं, मतलब खेतों में से फसल पककर घर पे आती है। नए अनाज को कूटकर खिचड़ी तैयार करते हैं, जिसमें दूध, चावल, गुड़ आदि डालकर धूप में रख देते हैं और इस खिचड़ी में उफान आता है तो क्या बोला जाता है? पोंगला पोंगल की आवाज़ आती है, मतलब सब बोलते हैं एक साथ। ओणम, ओणम केरल में मुख्य रूप से मनाया जाता है। ओणम का उत्सव राजा महाबली के स्वागत में हर वर्ष मनाया जाता है। घरों के आंगन में फूलों की पंखुड़ियों से सुंदर सुंदर रंगोलियां बनाई जाती है। ओणम में नौका दौड़ जैसे खेलों का भी आयोजन भी किया जाता है। तो बच्चों, ये त्योहारों के बारे में भी हमने समझ लिया है। तो ये हमारी वर्कशीट थी, मतलब ये हमारी वर्कशीट बच्चों, मतलब हमने ये वर्कशीट पढ़ी। तो ये वर्कशीट को आपको अपनी हिंदी की नोटबुक में लिखना है। ओके, वीडियो को देखने के बाद में वीडियो को लाइक भी करना है, कमेंट बॉक्स में जाके अपना नाम प्लस थंब करना है, तो मुझे पता चले कि आपने वीडियो को देख लिया है, तो मैं आपकी अटेंडेंस लगा दूँ। Okay, bye bye.